हेलो दोस्तों, आज हम एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हैं। मैं हूं Laxmi choudhary और आज हम बात करेंगे वाक्य पर। वाक्य एक ऐसा टॉपिक है जो हमारे क्लास टेंथ से लेकर assistantprofessor तक के सारे एग्ज़ाम्स के सिलेबस में लगा रहता है। और वाक्य क्या है, किस प्रकार से वाक्य की संरचना होती है और वाक्य के किस प्रकार के सवाल हमारे एग्ज़ाम में बन सकते हैं, उस पर हम कुछ वीडियोस में बात करेंगे। तो सबसे पहले आज हम बात करते हैं कि वाक्य किसे कहते हैं। हम सब जानते हैं कि लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है, वर्ण लिखित भाषा की। और उच्चारित भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछी जाए तो वो होती है ध्वनि। लेकिन उच्चारित भाषा को जब लिखा, लिख दिया जाता है तब वह ध्वनि वर्ण कहलाती है। और उन वर्णों का जो सार्थक समूह होता है, सार्थक, सार्थक समूह होना जरूरी है। वैसे ही समूह होगा जिसमें कोई सार्थकता नहीं हो, कोई अर्थ नहीं हो, तो वो शब्द नहीं कहलाएगा। जैसे हम बोल दें कि पानी, पानी बोला है तो पानी, पानी का अर्थ है, लेकिन मैंने बोला नीपा, नीपा बोल दिया, तो नीपा बोल दिया, नीपा शब्द का कोई अर्थ नहीं है तो वो शब्द नहीं होगा। अगर हम भाषाई दृष्टि से देखें तो नीपा कोई शब्द नहीं है। और शब्दों का जो सार्थक समूह होता है उसे हम कहते हैं वाक्य। वाक्य क्या होता है? शब्दों का सार्थक समूह। शब्द, शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त हो जाते हैं तब उन्हें पद कहा जाता है। पद, पद एक शब्द आता है हमारे सामने कई बार कि ये पद क्या है, तो पद व्याकरणिक दृष्टि से वो शब्द है जो किसी वाक्य में प्रयुक्त हो जाए तब वो पद कहलाएगा। और वही अगर अकेला कहा जाए, जैसे यहाँ पर लिखा है राजू, तो राजू कहा तो तो ये शब्द होगा, लेकिन मैं यहाँ लिख दूं कि राजू आज बाजार गया, इस प्रकार से मैंने लिख दिया, तो राजू आज बाजार गया लिखा है तो ये एक वाक्य बन गया। तो यहाँ पर जो राजू है उसे हम शब्द नहीं कहेंगे, वह पद कहलाएगा। तो पद की परिभाषा आपको समझ में आ गई होगी कि शब्द कब, कब तो पद बन जाता है और कब वह शब्द रहता है, ये बात हमें समझ में आ चुकी है। आगे हम बात करते हैं कि वाक्य की परिभाषा यानी व्याकरणिक जो परिभाषा होती है उसकी दृष्टि से हम वाक्य को देखें तो शब्दों का वह सार्थक समूह जिसमें आकांक्षा, योग्यता और सन्निधि यानी समीपता, सन्निधि यानी समीपता नामक गुण हो। ये तीन गुण, पहला गुण है आकांक्षा, दूसरा गुण है योग्यता और तीसरा गुण है सन्निधि। ये तीनों गुण जिसमें होते हैं वह वाक्य कहलाता है। ऐसा शब्दों का समूह जिसमें आकांक्षा, योग्यता और सन्निधि या समीपता नामक गुण पाए जाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। जैसे हम कह दें कि सोहन आज, तो सोहन आज इतना ही हम कहें तो जो श्रोता या सुनने वाला होगा उसके मन में एक इच्छा रहेगी या आकांक्षा रहेगी कि आगे क्या कहने वाले। वो इच्छा की पूर्ति जब तक नहीं होगी तब तक ये सोहन आज नामक दो शब्द जो लिखे हुए हैं ये वाक्य में परिवर्तित नहीं होंगे। तो ये इसका आकांक्षा नामक गुण है कि हमारे मन में एक इच्छा रहती है कि अब ये वाक्य अर्थ देगा कि सोहन आज, जैसे कह दिया कि सोहन आज सिनेमा जाएगा, सिनेमा जाएगा, इस प्रकार से कह दिया। तो अब लग रहा है कि हाँ सोहन आज क्या करेगा, सिनेमा जाएगा। तो हमारी जो आकांक्षा नामक जो हमारे मन में एक भाव रहता है वो पूर्ण हुआ और वाक्य का जो मुख्य गुण है आकांक्षा, उसकी पूर्ति होने के कारण यहाँ पर यह पूर्ण रूप से वाक्य बन गया। शब्दों का तो हम वापस रिपीट कर सकते हैं कि शब्दों का ऐसा सार्थक समूह जिसमें आकांक्षा, योग्यता और आसक्ति या जिसे समीपता, निकटता कहते हैं नामक गुण पाए जाते हैं, उस इकाई को वाक्य कहा जाता है। अब वाक्य के जो गुण हैं वो मुख्य रूप से तीन है, वैसे चार भी आते हैं, तात्पर्य भी आता है कई बार, और भी गुणों की हम बात कर सकते हैं, लेकिन वाक्य के जो गुण हैं मुख्य रूप से वो तीन है। उसमें पहला गुण है आकांक्षा। अभी हम बात कर ही रहे थे कि आकांक्षा क्या होती है, अर्थ ज्ञान की इच्छा पूर्ति, यानी वाक्य जब तक अर्थ नहीं देगा तब तक वो वाक्य नहीं होगा, इसे हम कहते हैं आकांक्षा। जैसे यहाँ पर राजेश कविता, मैंने लिख दिया कि राजेश कविता। अब राजेश कविता सोचेंगे कि इसका तो अर्थ पूर्ण हुआ ही नहीं, ये है क्या, ऐसे मन में भाव आएगा हमारे कि क्या है, मैम क्या बोल रही है, समझ में नहीं आया। तो ये आकांक्षा नामक गुण की पूर्ति नहीं हो रही है। आकांक्षा का आप अर्थ समझ लें कि अर्थ ज्ञान की जो इच्छा पूर्ति, हमारे मन में जो इच्छा होती है अर्थ ज्ञान प्राप्त करने की, वो जब हो जाती है तब वाक्य में आकांक्षा नामक गुण की पूर्ति मानी जाती है। जैसे राजेश कविता मैंने कह दिया पढ़ता है या लिखता है, कुछ भी कह दिया तो राजेश कविता पढ़ता है। अब अर्थ ज्ञान हो गया कि राजेश कविता को क्या करता है, पढ़ता है। अगर मैं कहती कि राजेश कविता लिखता है तो यहाँ पर अर्थ निकलता कि राजेश क्या कर रहा है, कविताएं लिख रहा है। लेकिन नहीं, राजेश मैंने लिखा है उसके अनुसार राजेश क्या करता है, कविता पढ़ता है। तो यहाँ पर अर्थ ज्ञान की इच्छा पूर्ति हुई कि नहीं हुई? हो गई, क्योंकि राजेश कविता पढ़ता है, पूरा अर्थ प्रदान वाक्य कर रहा है, ये आकांक्षा नामक गुण की पूर्ति हो गई। अब वाक्य के दूसरे गुण की हम बात करें तो वो गुण है योग्यता। योग्यता हमारे अंदर, सबके अंदर होती है, वो कितनी हम दर्शाते हैं, कितनी प्रैक्टिस करते हैं, उस पर डिपेंड करता है। तो वाक्य में भी एक योग्यता नामक गुण पाया जाता है, अर्थबोध में सुगमता या तारतम्यता। यानी अब मैंने यहाँ लिखा है कि रोह, रोहन किताब पीता है। अब किताब पढ़ने की चीज़ है, पिएगा कैसे भाई? रोहन किताब कैसे पिएगा? रोहन तो पानी पीता होगा, दूध पीता होगा, कुछ भी पीता होगा, लेकिन किताब पी नहीं सकता। हाँ, घोट के पी सकता है, उसका अर्थ ये है कि वो ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकता है, वो एक अलग बात है। लेकिन वाक्य की दृष्टि से या संरचना की दृष्टि से हम देखें तो रोहन किताब पीता है गलत है, उसकी जगह सही अपना क्या होगा? रोहन किताब पढ़ता है। रोहन किताब को क्या करता है? पढ़ता है। ये अगर मैंने कहा तो मेरा वाक्य में योग्यता नामक गुण पूर्ण होगा। तो योग्यता किसे कहते हैं, इसे अपने को समझना है। अर्थबोध में सुगमता, यानी अगर हम कहें कि उसने आग पी ली या कुछ भी, कि उसने रोटी पी ली, उसने खाना पी लिया या पानी खा लिया, ऐसे कुछ उल्टे सुलटे अपन बोलने लगते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि योग्यता नामक वाक्य का गुण पूर्ण नहीं होता है और वो वाक्य पारिभाषिक दृष्टि से पूर्ण इकाई नहीं बन पाता है। इस प्रकार से ये वाक्य का दूसरा गुण है योग्यता। पहला गुण था आकांक्षा, और अब तीसरे गुण की बात करें तो वो है आसक्ति, जिसे हम समीपता कह सकते हैं, जिसे हम सन्निधि कह सकते हैं, जिसे हम निकटता कह सकते हैं। अगर हमारे ऑप्शन में चार आ जाए कि आकांक्षा, योग्यता, आसक्ति, इन तीन वाक्य के गुणों के अलावा कोई चौथा दे दिया है, कोई भी दूसरा दे दिया, कुछ भी, तो वो वाक्य का गुण नहीं होगा। जैसे सामाजिकता दे दिया तो सामाजिकता वाक्य का कोई गुण नहीं है, तो वो ऑप्शन अपना अलग हो जाएगा। इस प्रकार से ये जो आसक्ति के पर्यायवाची है, समीपता, सन्निधि और निकटता, इन्हें हमें ध्यान रखना है कि निकटता योग्यता का अर्थ नहीं है और न ही आकांक्षा का अर्थ है। किसका अर्थ है? आसक्ति का। आसक्ति यानी निकटता, वाक्य के शब्दों के बीच अंतराल का न होना। यानी वाक्य, सुबह मैंने बोला कि रजनी खाना, रजनी खाना, और मैं शाम को बोलूं कि बनाती है या खाती है, तो वो वाक्य उसमें कोई निकटता नहीं रहेगी, तो वाक्य वो पारिभाषिक दृष्टि से वाक्य ही नहीं कहलाएगा, क्योंकि उसमें निकटता या आसक्ति या सन्निधि नामक गुण की पूर्ति नहीं हो रही है। तो ये तीन मुख्य गुण हैं, आकांक्षा, योग्यता और आसक्ति। इन तीन गुणों से युक्त शब्दों का सार्थक समूह ही क्या कहलाता है? वाक्य कहलाता है। धन्यवाद दोस्तों।